ए और बी पार्टनर्स हैं जो कि प्रॉफिट शेयर किया करते हैं आपस में थ्री इज टू टू के रेशियो में। ए ने अपने शेयर का वन फिफ्थ और बी ने अपने शेयर का टू फिफ्थ सी को दिया, जो कि एक नया पार्टनर है। आपसे कहा गया नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालिए। तो ये वो टाइप होती है बच्चों जहाँ पुराने पार्टनर बताते हैं कि वो कैसे सेक्रीफाइस करेंगे in the favour of new partner, कितना कितना देंगे वो न्यू पार्टनर को। ठीक है बच्चों, तो ऐसे में नया रेशियो कैसे निकाला जाता है, आइए देखते हैं। तो ए का जो सेक्रीफाइस है फॉर सी वो ऐसे निकलेगा बच्चों, one fifth of three fifth, क्योंकि ए ने कहा था कि वो अपने शेयर का थ्री फिफ्थ, सॉरी अपने शेयर का वन फिफ्थ, थ्री फिफ्थ तो उसका अपना शेयर है, उसका वन फिफ्थ वो सी को देगा, यानी ए देगा सी को three by twenty five. Clear बच्चों? बी कितना देगा? बी ने कहा था कि वो अपने शेयर का टू फिफ्थ देगा, तो two fifth of two fifth, of माने मल्टीप्लाई ही होता है बच्चों, ध्यान रखिएगा। तो ए का, बी का सेक्रीफाइस आ गया फोर बाई ट्वेंटी फाइव। तो ए देगा one fifth of three fifth यानी three by twenty five, B देगा two fifth of two fifth यानी फोर बाई ट्वेंटी फाइव। ये ए और बी के सेक्रीफाइसेस हो गए। अगर आप इनका सेक्रीफाइसिंग रेशियो जानना चाहें तो थ्री इज टू फोर आ जाएगा इससे। और रही बात सी के शेयर की, तो ये दोनों जोड़ दीजिए, ये सी का शेयर ही हो जाएगा, क्योंकि सी का शेयर दे नहीं रखा है, जो ए और बी देंगे सी को वही सी का शेयर हो जाएगा, that is seven by twenty five. ठीक है बच्चों, अब रही बात ए के नए शेयर की, तो ए का पुराना शेयर जितना भी था उसमें से जितना ए ने दिया वो माइनस कर दीजिए, ये आ जाएगा ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फाइव, ये ए का नया शेयर है। बी का नया शेयर होगा जितना बी के पास पहले था टू बाई फाइव माइनस जितना बी ने दे दिया फोर बाई ट्वेंटी फाइव, ये आ जाएगा six by twenty five. This is B's new share और सीज न्यू शेयर आपको ये दिखाई दे रहा है बच्चों। तो न्यू रेशियो हो गया ट्वेल्व, सिक्स और सेवन। तो जो न्यू रेशियो निकल कर आया ए बी सी का वो आया बच्चों twelve is to six is to seven. और रही बात सेक्रीफाइसिंग रेशियो की, तो sacrificing ratio of A and B वो यहाँ से मिल जाएगा बच्चों, देखो ये रहा three by twenty five, four by twenty five, तो थ्री इज टू फोर आ गया। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। This is illustration number 6 of the book Ts grewal edition 2022। Chapter name is admission of a partner. X Y Z partners हैं, प्रॉफिट शेयर करते हैं in the ratio two is to two is to one. W को पार्टनर बनाया गया 1/6 शेयर के लिए और जेड ने कह दिया कि वो अपना शेयर रिटेन करेगा, यानी कि वो सेक्रीफाइस नहीं करना चाहता in the favour of new partner. आपसे कहा गया नया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालिए। तो यहाँ पर जो जेड है वो अपना शेयर रिटेन कर रहा है, ठीक है, मगर यहाँ पर यह भी नहीं बता रखा कि डब्ल्यू के लिए सेक्रीफाइस करेगा कौन, ठीक है। तो ऐसे में हम यही मानते हैं कि जो बचे हुए पार्टनर्स हैं यानी एक्स और वाई अपने पुराने रेशियो में ही जेड के लिए, नॉट जेड के लिए, डब्ल्यू के लिए सेक्रीफाइस करेंगे। तो ऐसे में नया शेयर निकालने के लिए, नया रेशियो निकालने के लिए हमें टोटल शेयर 1 ही मानना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ नया पार्टनर नहीं बताता उसे शेयर कैसे चाहिए फ्रॉम द ओल्ड पार्टनर्स, और ना ही पुराने पार्टनर बताते हैं कि वो कैसे सेक्रीफाइस करेंगे in the favour of new partner. तो ऐसे में हमेशा टोटल शेयर 1 मान के ही, आ, नया शेयर निकालना चाहिए। पहले टोटल शेयर 1 मान लीजिए, 1 में से, अ, नए पार्टनर का शेयर माइनस कर दीजिए और साथ-साथ उस पार्टनर का शेयर भी माइनस कर दीजिए जो अपना शेयर रिटेन कर रहा है, ताकि रिमेनिंग शेयर आ सके। और रिमेनिंग शेयर को केवल एक्स और वाई में बांटिएगा, उससे उनका नया शेयर आ जाएगा। और जेड का नया शेयर वही रहेगा जो पर उसका पुराना शेयर था, डब्ल्यू का नया शेयर हमारे पास है ही, और सबके नए शेयर को कंपेयर करके हम नया रेशियो निकाल लेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं सॉल्यूशन की। टोटल शेयर 1 मानेंगे और रिमेनिंग शेयर निकालने के लिए 1 में से Z का शेयर और W का शेयर दोनों का शेयर माइनस करेंगे, नए पार्टनर का शेयर भी और साथ-साथ उस पार्टनर का शेयर जिसने अपना शेयर रिटेन किया है। ये आ जाएगा बच्चों 19/30।
इसको x और y में बांट देंगे तो x का नया शेयर आ जाएगा 19 by thirty into two by four या इंटू हाफ कह दीजिए, तो ये आ जाएगा 19 बाय सिक्सटी। उतना ही y का नया शेयर आएगा 19 by thirty into two by four. याद रखिएगा रिमेनिंग शेयर को केवल x और y में बांटना है, दैट्स वाई हमने टू बाय फोर लिया है दोनों का, टू बाय फाइव नहीं, इनके आपस का रेशियो टू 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 है। तो ये आ जाएगा नाइनटीन बाय सिक्सटी। तो x का नया शेयर नाइनटीन बाई सिक्सटी, y का नया शेयर नाइनटीन बाई सिक्सटी, z का नया शेयर वन बाय फाइव ही रहेगा जिसको हम ले सकते हैं ट्वेल्व बाई सिक्सटी, और w का नया शेयर वन बाय सिक्स है जिसे हम लिख सकते हैं टेन बाई सिक्सटी। तो इस तरह से इनका नया रेशियो आ गया of X, Y, Z and W nineteen, nineteen, twelve and ten. ठीक है बच्चों, तो इस तरह से ये हमारा सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। This is illustration number seven of the book Ts Grewal edition 2022। Chapter is admission of a partner.